बहुजन यूथेंड स्टूडेंट फ्रंट अशोग नगर एवं गौलियर चंबल संबाग की ओर सी समीदान की प्रतियां जलाने वाले की खिलाफ कारेवाई करवाने की संबन में कलेक्टर को राष्टपती के नाम दिया ग्याबन गौलियर चंबल संबाग अध्यक्ष मुकेश अहिरवार एवं अशोख नगर जिला अध्यक्ष बगवन खंडेलवाल की मोजूदगी में रेली निकाल कर शांती प्रिये डंग से विरोध प्रदेशन किया गया जिसमें बहुजन यूथेंड स्टूडेंट फ्रंट के समस्त क कारेकरदाएवं उनके समर्थक लगवक 500 से 700 की संख्या में मोजूद रहे गोर्तलब है कि दिल्ली में कुछ समीदान विरोधी लोगों के द्वारा एस्सी और एस्टी एक देवं समीदान विरोधी कारेकरम आयुजित कर खुल्याम समीदान जलाया गया था गुनाजे प्रदाप चिंग प्रभाकर की रिपोर्ट राजदानी दिल्ली जंतर मंतर पर 9 अगस्ट 2018 को समीदान के प्रदिया जलाने के द्रोधी लोगों ने लोगों द्वारा कारेकरम आयुजित करके ये किसलिए किया था आपने ग्यापन किसके लिए दिया सर ये ग्यापन बहुजानी उतन्ड इस्टूडेंट के माध्यम से असोग नगर जिले में दिया गया है इसका हुद्देशी है कि 9 अगस्ट को जो भारत की राजदानी दिल्ली जंतर मंतर पर कुछ आसामविदानिक लोगों ने सरगोची संविदान की प्रतियां को जलाया है एक बिवस्ते तरीके से चुने हुए तरीके से उन्होंने इसका चलाने का काम किया है उसके खिलाब में आज तक उनको ना तो नकी भारती नागरेक्ता को खतम गया है दूसरा ना उन पर देश दुरह का अभी तक कोई मुकदमन गया है उस मैंसे जितने लोगों ने उसका ब्रोध किया जितने लोगों ने चलाया है उनमें से अभी तक पूरे लोग रियासत में भी नहीं है यह साजन यह पर साजन यह देश की विवस्ता इस तरह की लापरवाही को ब्रफ रही है ये आने वाले समय में ये बहुत बड़े देश दुरोई के लिए चुनोती दे रही हैं सर। किस बैनर के लिए किया आपने एक हम।